नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dali joshi। अभी तक हमने आप लोगों को udc, ddc से रिलेटेड काफ़ी इन्फॉर्मेशन दी है जो अभी पीवाईक्यू एग्जाम में आ चुके हैं, ठीक है। जो भी एग्जाम हुए उनसे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस आए हुए थे, वो हमने ddc से रिलेटेड तो ddc के टॉपिक में, udc से रिलेटेड तो udc के टॉपिक में। आज हमारा जो टॉपिक होगा वो होगा indexing system, ओके, जिसमें क्या होगा कि इंडेक्सिंग से रिलेटेड ऑल जो भी क्वेश्चंस आ चुके हैं और जिनकी आने की प्रबल संभावना होगी वही क्वेश्चंस आज हम आप लोगों को कराएँगे। और ये जो टॉपिक है ये ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जिसमें आता नहीं है, इससे दो तीन क्वेश्चन या एक तो क्वेश्चन आना हंड्रेड परसेंट तय है, ठीक है। तो आज हमारा जो टॉपिक क्या है, indexing system. Indexing system का मतलब क्या होता है? indexing system का मतलब ये होता है जैसे कि जो हमारे विषय होते हैं, विषय यानी उनका विस्तृत रूप, जो भी विषय होते हैं उनका विस्तृत रूप होता है, उनको संक्षिप्त रूप में प्रस्तुत करना ही इंडेक्सिंग कहलाता है। जैसे मान लीजिए आप कभी library गए होंगे या आप लाइब्रेरियन हो तो क्या करते हैं कि एक इंडेक्स तैयार कर लेते हैं। लाइब्रेरियन जो होते हैं वो क्या करते हैं, अपनी library में जितने भी ग्रंथ उपलब्ध हैं उनके लिए क्या करते हैं, एक इंडेक्स तैयार कर लेते हैं, जिससे क्या होता है कि जो भी यूजर आता है यानी पाठक आता है, अगर कोई इन्फॉर्मेशन माँगता है या कोई बुक माँगता है तो वो क्या करते हैं, उस बुक को उस इंडेक्स के माध्यम से देख लेते हैं, सर्च कर लेते हैं कि हाँ ये बुक है या नहीं है। अगर, अगर उनके पास टाइम नहीं होता है तो वो क्या करते हैं, यूजर को वो इंडेक्स दे देते हैं, आप देख लीजिए, अगर आपको आपसे रिलेटेड अगर कोई बुक आपको चाहिए, ठीक है, तो ये इंडेक्स है, आप देख लीजिए। तो ये काम होता है इंडेक्स का, ठीक है। अब इंडेक्स जो होता है, इंडेक्स से काफी क्वेश्चंस बनते हैं कि इंडेक्स कितने प्रकार के होते हैं और कौन-कौन से इंडेक्स बनाए जाते हैं। तो हम आप लोगों को बता दें कि इंडेक्स जो होते हैं हमारे दो प्रकार से बनते हैं। एक ऐसा इंडेक्स होता है जो पहले से ही हमारा इंडेक्स बना हुआ होता है, इसको बोलते हैं हम प्री, ठीक है, pre co -ordinate index. एक होता है हमारा पोस्ट, जो हमारा पहले क्या होता है post co- ordinate index, या दूसरा होता है ये कैसा बनता है, जब पाठक की आवश्यकता के अनुसार, पाठक की आवश्यकता के अनुसार जब कोई इंडेक्स बनाया जाता है उसको क्या बोलते हैं, post co- ordinate index system, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। देख लीजिए सबसे पहले आप लोग, सबसे पहले जो हमारा इंडेक्स सिस्टम है इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, अनुक्रमणीकरण पद्धति, ठीक है, अनुक्रमणीकरण पद्धति। ये कितने प्रकार का होता है, तो ये हमारे दो प्रकार का होता है, ठीक है। एक होता है हमारा प्री, प्री, pre co -ordinate, एक होता है हमारा pre co -ordinate, ठीक है, एक होता है हमारा pre co -ordinate और दूसरा होता है हमारा post coordinate. एक होता है हमारा pre co -ordinate और एक होता है हमारा post co- ordinate, ठीक है। Pre co -ordinate और post co- ordinate. Pre co -ordinate को हिंदी में क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं हम <clears throat> पूर्व, पूर्व समन्वित, पूर्व समन्वित, ठीक है। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, पूर्व समन्वित। इसको बोलते हैं हम पश्च समन्वित, पश्च, ठीक है, पश्च समन्वित। अब इसमें क्या होता है, जो pre co -ordinate इंडेक्सिंग मतलब जो पूर्व, ये सब ऐसे आप पता लगा सकते हैं, पूर्व मतलब पूर्व मतलब पहले से, ऐसी इंडेक्सिंग जो पहले से ही बनी हुई है उसको बोलते हैं हम पूर्व, ठीक है, इसको बोलते हैं हम pre co -ordinate इंडेक्स। दूसरा post co- ordinate इंडेक्स, इसको बोलते हैं पश्च समन्वित। ये जब हमारे पाठक की आवश्यकता के अनुसार या लाइब्रेरियन अपनी आवश्यकता के अनुसार जब कोई इंडेक्स तैयार करता है उसको क्या बोलते हैं हम, post co- ordinate index system, ठीक है। अब हम स्टार्ट करते हैं, इसमें से क्वेश्चंस आते हैं कि जो pre co -ordinate index system कितने प्रकार का होता है या पोस्ट कितने प्रकार का होता है। तो pre co -ordinate index system कितने प्रकार का होता है, इसमें होते हैं तीन प्रकार, ठीक है। इसके कितने प्रकार होते हैं, तो इसके होते हैं तीन प्रकार। पहला आ जाता है इसका chain procedure, chain, chain procedure, ठीक है। दूसरा आ जाता है हमारा popsi, एक होता है हमारा chain procedure, एक होता है हमारा popsi, तीसरा आ जाता है हमारा precis, ठीक है। एक होता है हमारा post co- ordinate, ठीक है, और तीसरा आ जाता है हमारा precis. पहला होता है हमारा चेन इंडेक्सिंग, ठीक है, पहला होता है हमारा chain procedure, दूसरा जाता है हमारा popsi और तीसरा क्या है हमारा precis. ये तीन पद्धतियाँ हैं जो हमारी किसमें आती है, पूर्व समन्वित वर्गीकरण पद, जो हमारी पूर्व समन्वित हमारी जो पद्धति होती है कोऑर्डिनेट indexing system में, उसमें कौन-कौन सी आती है, एक तो हमारी चेन आ जाती है, एक हमारी popsi और एक हमारी precis, ठीक है। इसी तरीके से हमारे जो post co- ordinate indexing system होता है इसमें भी कितने प्रकार, तो इसके भी तीन प्रकार होते हैं। कितने प्रकार होते हैं इसके, इसके भी तीन प्रकार होते हैं, ठीक है। तो पहला इसका आ जाता है हमारा kwic, पहला आ जाता है kwic, दूसरा आ जाता है हमारा Uniterm, Uniterm, ठीक है, Uniterm इंडेक्स, तीसरा आ जाता है हमारा citation index, पहला आ जाता है हमारा Kwic, यानी जो हमारे post co- ordinate indexing system होता है इसमें जो प्रथम आता है हमारा किसमें आता है, Kwic, ठीक है। देखो जो हमारा post co- ordinate indexing system होता है किसमें, सबसे पहले Kwic, ठीक है, दूसरा हमारा Uniterm और तीसरा हमारा साइटेशन। ये तीन प्रकार हैं इसके post co- ordinate indexing system के। वही हमारे chain procedure, popsi, precis, ये हमारे क्या है, pre co -ordinate, ठीक है। इसमें से क्वेश्चन किस तरीके से आता है, इसमें पूछा जा सकता है कि जो हमारी pre, pre co -ordinate indexing system में कौन कौन सी हैं, तो उन्होंने मान लीजिए chain procedure दे दिया, popsi दे दी, precis दे दी, ठीक है, और एक उन्होंने क्या Kwic दे दी। <clears throat> तो उन्होंने पूछा कि इसमें ओड क्या है, मतलब अलग क्या है, तो Kwic थी, क्योंकि Kwic किसकी है, पोस्ट की है, ठीक है। इसमें क्या होता है, अब हम आप लोगों को बताएं कि जो हमारी chain procedure होता है इसमें क्या होता है, इसको देने वाले कौन थे, जो chain procedure था इसको देने वाले कौन थे, तो जो chain procedure था इसको देने वाले हमारे doctor, doctor S R Ranganathan ji थे। जो हमारे chain procedure है इसको देने वाले कौन थे, डॉक्टर एस आर रंगनाथन। इन्होंने इसको बनाने का उद्देश्य क्या था chain procedure का, जब doctor S R Ranganathan colon classification बना पद्धति बनाई थी उस टाइम क्या हुआ था, उनको विषय ढूंढने में प्रॉब्लम होती थी, यानी कृत्रिम भाषा में विषयों को अलग-अलग करना, ठीक है, उनको अलग-अलग करने के जो मूल विषय है वहां तक पहुंचने के लिए उन्होंने chain procedure का उपयोग किया था, ठीक है, इसको बोलते हैं हम श्रृंखला। तो उन्होंने क्या किया था, जैसे मान लीजिए कोई मेन विषय है, ठीक है, तो जो, जो उनको उनका खंड करने के पश्चात लौट फिर कर कहाँ पर पहुंचना, मेन विषय के पास पहुंचना, इसको ही बोलते हैं हम श्रृंखला, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं हम, श्रृंखला। इसको देने वाले कौन थे हमारे डॉक्टर एस आर रंगनाथन। श्रृंखला जो हमारी chain indexing procedure है इसका यूज कैसे होता है कि जो हमारे द्विबंध वर्गीकरण पद्धति यानी कोलन classification यानी सीसी, ठीक है, अगर हम क्लास नंबर सीसी के अकॉर्डिंग बनाते हैं, अगर हम क्लास नंबर सीसी के अकॉर्डिंग बनाते हैं तो वो हमारा उसमें, तो हम इसका किसमें सीसी में अगर हम क्लास नंबर बनाते हैं, ठीक है, अगर सीसी में क्लास नंबर अगर हम बनाएंगे तभी हम किसका यूज कर सकते हैं, chain procedure का, ठीक है। अगर हम सीसी में क्लास नंबर बनाएंगे तो किसमें यूज कर सकते हैं? chain procedure का। वही इन्होंने जो हमारी ट्रिपल सी दी थी उसमें भी उन्होंने class index entry, book index entry, class cross reference index entry होती है ना हमारी, तो जो first entry class index entry थी उसमें chain procedure का उपयोग किया था, उसमें क्वेश्चन भी आ सकता है। तो सबसे पहले हमने आपको क्या बताया कि जो chain procedure है इसको देने वाले कौन थे? हमारे डॉक्टर एस आर रंगनाथन, ठीक है। इन्होंने ये पद्धति क्यों दी थी? तो इन्होंने पद्धति जो, जो भी विषय होते थे उनको तोड़कर, ठीक है, कृत्रिम भाषा के रूप में उनको तोड़कर मूल विषय तक पहुंचना उनका उद्देश्य था, इसलिए उन्होंने chain procedure का उपयोग किया था, ठीक है। अब ये पद्धति आई क्यों थी? तो ये जो पद्धति आई थी, ये पद्धति आई थी, इनका सूत्रपात जो हुआ था 1934 में इस पद्धति का सूत्रपात हुआ था, ठीक है। सूत्रपात कब कर दिया था? तो 1934 में chain procedure का सूत्रपात कर दिया था। सन 1938 में, ठीक है, सन 1938 में इसको क्या प्रयोग किया गया या लाया गया, ठीक है, प्रतिपादन या यूज किया गया, कब किया गया? तो 1938 में, ठीक है। अब इसमें भी क्या था कि जो हमारी chain procedure थी इसको उपयोग करने के भी अलग, इसके भी चार प्रकार थे। chain procedure के कितने प्रकार थे? तो चार प्रकार थे, ठीक है। chain procedure के कितने प्रकार थे? चार प्रकार थे। कौन कौन से थे? तो सबसे पहले आ जाता है हमारा जो chain procedure थी, इसका पहला प्रकार क्या था हमारा? तो पहला प्रकार आ जाता है हमारा sought link, दूसरा आता है हमारा unsought link. पहला आता है हमारा sought link, दूसरा आ जाता है हमारा unsought link और तीसरा आ जाता है हमारा false link, false link और चौथा आ जाता है हमारा missing link. ये चार प्रकार होते हैं, किसके होते हैं? तो chain procedure के। इसको बोलते हैं हम, अगर कहा जाए कि जो हमारी chain procedure है ये किस कितने भागों में? तो चार भागों में डिवाइड है, ठीक है। कौन कौन से? तो एक तो हमारी sought link, ठीक है, इसको बोलते हैं खोज कड़ी, इसको क्या बोलते हैं हिंदी में? खोज कड़ी। इसको बोलते हैं unsought link को अखोज कड़ी, इसको बोलते हैं false link, ठीक है। और जो मिसिंग होती है इसको बोलते हैं जो अपर्याप्त होती है, अपर्याप्त, ठीक है, उस लिंक को बोलते हैं। तो सबसे पहले इसमें से क्वेश्चन किस तरीके से आता है कि जो क्वेश्चन आ सकता है कि 100% विषय को ढूंढने में किसकी क्षमता है, यानी 100% विषय किसमें ढूंढा जा सकता है? तो जो हमारी sought link है इसमें, ठीक है, विषय को प्राप्त किया जा सकता है। जो हमारा मूल विषय है इसको प्राप्त किया जा सकता है, किसमें किया जा सकता है, तो sought link में, ठीक है, सौ परसेंट। दूसरा आता है हमारा unsought link, इसमें क्या होता है, इसमें नगण्य होता है, ठीक है, क्योंकि जो unsought link होती है इसमें विषय को ढूँढने की बिल्कुल भी मतलब इसमें विषय को ढूंढा नहीं जा सकता, ठीक है, नगण्य होता है इसको ढूँढने में। तीसरा हमारा false link होता है, ठीक है, इसमें क्या होता है, इसमें हम योजक चिन्ह के माध्यम से भी कर सकते हैं। और जो missing link है जो तो मिसी है, तो इस तरीके से हमारी क्या है चार। इनमें से क्वेश्चन दो ही तरीके से आते हैं कि सौ परसेंट विषय यानी सबसे ज्यादा अच्छा विषय कहाँ से ढूंढ सकते हैं, तो हमारी जो sought link होती है खोज कड़ी, और दूसरा unsought link इसमें नगण्य होती है, ठीक है। उसके बाद अब हम आ जाते हैं कि जो हमारी ये chain procedure है, आ, इसका जो आधुनिकीकरण किसने किया था, तो इसका आधुनिकीकरण किया था, जो आधुनिकीकरण किया था D R T C, document research training centre, ठीक है। इसमें ये क्या थी पद्धति, इसको बनाने में डॉक्टर एस आर रंगनाथन ने सीसी और हमारी कोलन classification को विषय ढूँढने के लिए, पर्याप्त विषय ढूँढने के लिए इस chain procedure का आविष्कार किया, यानी इसका प्रयोग किया था, इसका उपयोग किया था, ठीक है। अब हम आ जाते हैं कि जो हमारी chain procedure है, chain procedure के बारे में आपको बताया कि ये किसने दी, तो डॉक्टर एस आर रंगनाथ ने दी। कब दी, तो 1938 में इसको लाए थे, और सूत्रापद कब कर दिया था, 1934 में। जो हमारी chain procedure है ये किस तरीके से, तो अगर हम chain procedure का ये उपयोग करते हैं तो कोलन classification, ठीक है, द्विबिंदु वर्गीकरण पद्धति के आधार पर अगर क्लास नंबर बनाते हैं तभी हम इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा मैं बताया कि जो हमारी चेन इंडेक्सिंग होती है कितने प्रकार की होती है chain procedure, तो हमारे चार प्रकार की, एक होती है हमारी सोर्ट, एक होती है हमारी अनसोर्ट, एक होती है हमारी फेल्स और एक होती है हमारी missing link, ठीक है। इसका आधुनिकीकरण किसने किया, तो डीआरटीसी के द्वारा, ठीक है। अब आता है हमारा सेकेंड, सेकेंड आ जाता है हमारा popsi, ठीक है। सेकेंड क्या आता है हमारा popsi, सेकेंड आता है हमारा popsi. जो popsi पद्धति है इसको देने वाले कौन थे, जो popsi पद्धति है इसको देने वाले कौन थे, तो popsi पद्धति जो थी हमारे गणेश भट्टाचार्य के द्वारा दी गई थी। किसके द्वारा दी गई थी, तो गणेश भट्टाचार्य के द्वारा दी गई थी।
गणेश भट्टाचार्य के द्वारा हमारी कौन सी पद्धति दी गई थी? तो गणेश भट्टाचार्य के द्वारा popsi दी गई थी। कब दी गई थी? तो कब दी गई थी? तो 1979, ठीक है, 1979 में। अब इसको याद करने की विधि क्या है कि जो popsi है, popsi से याद रखो पाइप, पाइप से क्या होता है, जो हमारे गणेश भगवान जी होते हैं उनकी जो सूंड होती है एक पाइप के समान होती है ना, ठीक है। तो उस तरीके से आप याद कर सकते हैं कि जो पाइप popsi, popsi से याद रखते हैं पाइप, पाइप पे किसका होता है? तो गणेश भगवान जी का, तो आप लग सकते हैं कि गणेश भट्टाचार्य। और ईयर कैसे याद कर सकते हैं? तो ईयर याद करने की क्या है कि जो नाइनटीन सेवेंटी नाइन की जो गणेश जी होते हैं उनको या तो आप लोग सात लड्डू चढ़ाएंगे या नौ लड्डू चढ़ाएंगे, ठीक है। तो या तो सात या नौ, तो सबसे छोटी पहले सात फिर नौ, ठीक है। तो ऐसे आप लोग याद कर सकते हैं क्योंकि popsi से रिलेटेड क्वेश्चन आया था कि किसने दी, तो गणेश भट्टाचार्य ने दी। कब दी थी? तो नाइनटीन सेवेंटी नाइन में, ओके। इसकी फुल फॉर्म क्या थी हमारी? तो इसकी फुल फॉर्म थी postulate, postulate based permuted subject index. ये क्या है इसकी फुल फॉर्म, किसकी है फुल फॉर्म? तो जो हमारी popsi थी, popsi पद्धति दी गई थी, इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म है postulate based permuted subject index, ठीक है। इसको जो हमारी popsi पद्धति थी इसको किसने दिया था? तो इसको दिया था गणेश भट्टाचार्य ने। और ये प्रकाशित किसके द्वारा की जाती है? ठीक है, ये प्रकाशित किसके द्वारा की जाती है? तो डीआरटीसी के द्वारा, डीआरटीसी। ये किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो डीआरटी के, डीआरटीसी के द्वारा, ठीक है। अब आप लोग ऐसा करिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर उसके बाद अगली क्लास स्टार्ट करते हैं। अब आती है हमारी precis. Precis जो थी हमारी, इसको किसने दिया था? तो जो precis थी इसको दिया था हमारा डेरिक ऑस्टिन के द्वारा, ठीक है। जो precis पद्धति थी ये किसके द्वारा दी गई थी? तो डेरिक ऑस्टिन के द्वारा दी गई थी, डेरिक ऑस्टिन के द्वारा दी गई थी, ठीक है, डेरिक ऑस्टिन के द्वारा दी गई थी। हमारी कौन सी पद्धति दी गई थी? तो प्रेसीज, ठीक है। जो प्रेसीज पद्धति थी ये किसके द्वारा दी गई थी? तो डेरिक ऑस्टिन के द्वारा दी गई थी। कब दी गई थी? तो ये दी गई थी सन, देखिए सबसे पहले क्या होता कि उन्नीस सौ अड़सठ के, उन्नीस सौ अड़सठ में इसको दिया था, ठीक है। तो उसके बाद इसका जो वर्क स्टार्ट हुआ था तो ब्रिटिश म्यूजियम में इसका वर्क स्टार्ट हुआ था। कहाँ स्टार्ट हुआ था इसका वर्क? तो ब्रिटिश म्यूजियम, ब्रिटिश म्यूजियम में इसका क्या हुआ था? वर्क स्टार्ट हो गया था। किसका हुआ था? तो प्रेसीज का। प्रेसीज किसने दी? तो प्रेसीज को देने वाले कौन थे? हमारे डेरिक ऑस्टिन, ठीक है। डेरिक ऑस्टिन ने कब दी? तो उन्नीस सौ अड़सठ में, 1968 में। अगर कहा जाए कि जो ब्रिटिश म्यूजियम में कब दी गई थी तो उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है। ब्रिटिश म्यूजियम में सन उन्नीस सौ इकहत्तर में दी गई थी। इसमें और क्वेश्चन क्या आ सकता है कि जो प्रेसीज है इसको कब दिया गया, ठीक है। तो कब दिया गया था? तो उन्नीस सौ अड़सठ में। इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म लिख लीजिए, preserved context, preserved context, preserved context indexing system, preserved context index system, ठीक है, प्रिजर्व्ड कॉन्टेक्स्ट इंडेक्स सिस्टम। इसकी फुल फॉर्म क्या है प्रेसीज की? तो प्रेसीज की फुल फॉर्म है प्रिजर्व्ड कॉन्टेक्स्ट इंडेक्स सिस्टम, ये इसकी फुल फॉर्म है। यहाँ तक हमारे क्या हुई कि जो हमारी pre co -ordinate indexing system होती है वो कंप्लीट हुई। अब हम स्टार्ट करते हैं प्री की हमने आप लोगों के बारे में इंफॉर्मेशन दे दी है। अब सेकंड आता है हमारा post co- ordinate indexing system. इसमें कितने भाग हमने आप लोगों को बताए? तो तीन भाग थे। कौन कौन से थे? तो एक हमारा Kwic, दूसरा citation index और तीसरा Uniterm इंडेक्स, ठीक है। अब सबसे पहले हम आ जाते हैं कि जो Kwic इंडेक्स यानी जो Kwic पद्धति थी ये किसने दी थी और ये कब दी गई थी, इसकी फुल फॉर्म क्या है, क्योंकि इससे काफी क्वेश्चंस आते हैं Kwic से रिलेटेड, ठीक है। तो जो हमारी Kwic पद्धति है, Kwic पद्धति है, इसको देने वाले कौन थे? तो इसको देने वाले थे हमारे एच पी लुहान, ठीक है। इस पद्धति को देने वाले कौन थे? एच पी लुहान। कब दी थी ये पद्धति? तो 1958 में। ये पद्धति 1958 में दी थी। कब दी थी? तो 1958 में, यानी उन्नीस सौ अट्ठावन में कोई पद्धति दी थी। किसने दी थी? तो एच पी लोहान ने, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो कीवर्ड होते हैं, इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो इसकी फुल फॉर्म है कीवर्ड, इसकी फुल फॉर्म है keyword, keyword context indexing system, keyword context indexing system. किसकी फुल फॉर्म है? तो Kwic की, ठीक है। Kwic की फुल फॉर्म क्या है? Keyword context indexing system. Question आ सकता है Kwic से रिलेटेड कि Kwic, Kwic पद्धति कौन सी है? तो हमारी post co- ordinate indexing system कब आई थी? तो उन्नीस सौ अट्ठावन में आई थी। किसने दी थी? तो एच पी लोहान ने दी थी। इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो keyword context indexing system. Okay, इसमें क्या होता है, इसमें सर्च करने का तरीका क्या होता है कि जैसे आप गूगल पे कोई भी टर्म सर्च करते हैं, ठीक है, तो कीवर्ड, जैसे कुछ कीवर्ड इस तरीके से होते हैं जो सेम सेम तरीके से होते हैं। जैसे आपने कुछ भी की लिख दिया उसमें, तो की से रिलेटेड काफ़ी आ जाएंगे उसमें जो भी टर्म होंगे, ठीक है। तो उसी तरीके से हम क्या करते हैं, इंडेक्स में भी बनाते हैं, तो उसी को बोलते हैं हम कीवर्ड indexing system. ओके, अब आ जाता है हमारा सेकेंड citation index, ठीक है। सेकेंड हमारा क्या आता है? Citation index. इसमें क्या होता है, इस पद्धति को citation index जो होता है, इस पद्धति को देने वाले कौन थे हमारे? तो इस पद्धति को देने वाले थे, सर्वप्रथम पहले हम आप लोगों को बता दें, जो citation index होता है इसमें क्या होता है कि इसमें जो हमारा विषय होता है, ठीक है, इसमें विषय की जगह पर लेखक का नाम और दूसरा जहां मूल अनुसंधान जिस पुस्तक को प्रकाशित किया जा रहा है उसको महत्व दिया जाता है। वो महत्व इसलिए दिया जाता है कि कुछ यूजर ऐसे होते हैं जिनको पुस्तक के लेखक का नाम पता होता है कि मुझे इस पुस्तक के लेखक मतलब लक्ष्मीकांत हैं, ठीक है, यानी काफ़ी पुस्तकों के राइटर हैं जो प्रचलित हैं, जिनका जो कंटेंट होता है बहुत अच्छा होता है, इसलिए जो भी यूजर होते हैं, पाठक होते हैं, वो उनके नाम से जानते हैं, ठीक है। दूसरा, कुछ ऐसे स्थान होते हैं जहाँ से पब्लिकेशन अच्छा होता है, पुस्तकों का प्रकाशन अच्छे तरीके से होता है, जैसे गोरखपुर हो गया, आगरा हो गया, दिल्ली हो गया, जहाँ पर पुस्तकों का प्रकाशन अच्छी तरीके से होता है, ठीक है। तो इस तरीके जो हमारे citation index जो होता है हमारा, ठीक है, जो हमारा citation index होता है, इसमें क्या विशेषता है, तो इसमें विशेषता ये है कि जो टाइटल है, टाइटल के स्थान पर लेखक का नाम, और दूसरा जो हमारा जहाँ से पब्लिकेशन होता है अनुसंधान, ठीक है, अनुसंधान के जहाँ से पब्लिकेशन होता है उसका नाम। क्योंकि इसमें क्या होता है, हमने आप लोगों को बताया कि कुछ राइट जो भी हमारे यूजर होते हैं, पाठक होते हैं, उनके उनको राइटर का नेम पता होता है, किसी को स्थान का नेम पता होता है, तो इसलिए इस citation index को बनाया गया था, ठीक है। अभी हम बताते हैं इसको दिया किसने था। तो जो हमारी citation index पद्धति थी, इसे विषय को दर्शाने के स्थान पर लेखक का नाम लिखा जाता था। दूसरा क्या था इसमें कि जो ये पद्धति थी इसको दिया किसने था, तो जो हमारे सेफर्ड थे, ठीक है, जो हमारी citation index होता है, यानी साइटेशन, साइटेशन जो citation index है, इस पद्धति को किसने दिया था और कब दिया था। तो जो citation index पद्धति है इसको दिया था 1873 में। कब दिया था? सन 1873 में। किसने दिया था? तो सेफर्ड, ठीक है। इसके जो राइटर थे वो कौन थे? सेफर्ड। इसके राइटर कौन थे? सेफर्ड। किसके थे? तो citation index के, ठीक है। अब हमने आप लोगों को बता दिया कि जो citation index जो होता है वो किस लिए होता है, तो हमने वो भी इंफॉर्मेशन दी। दूसरा जो citation index होता है कब आता है, तो 1873 में। किसने दिया था? तो दिया था सेफर्ड के द्वारा, ठीक है। अब आ जाता है हमारा जो तीसरा, तीसरा क्या है, Uniterm indexing system. जो Uniterm indexing system है इसको किसने दिया था? तो जो Uniterm indexing system है इसको क्या, इसको देने वाले कौन थे हमारे? जो Uniterm indexing system है इसको देने वाले कौन थे हमारे? तो मोर ट्यूमर, मोर ट्यूमर, मोर्टिमर ट्यूबे, ठीक है, मोर्टिमर ट्यूबे के द्वारा ये पद्धति दी गई थी। कौन सी दी गई थी? तो जो हमारी यूनिटर्म यानी Uniterm indexing system जो है ये किसके द्वारा दी गई थी? तो मॉर्टिमर ट्यूबे के द्वारा। कब दी गई थी? ठीक है, तो जो पद्धति दी गई थी 1953 में। कब दी गई थी? तो 1953 में। आप याद कर सकते हैं कि जो मॉर्टिमर ट्यूबर यानी जो यूनिटर्म तीन तीन आ रहा है ना, तो तिरपन, ठीक है, इस तरीके से आप याद कर सकते हैं Uniterm indexing system. इसको एक और किस नाम से जाने जा सकते हैं? तो इसको एकल पदीय बोलते हैं। क्वेश्चन आ चुका है कि एकल पदीय किस indexing system को कहा जा सकता है। तो जो एकल पदीय उसको क्या बोलते हैं हम? Uniterm indexing system. इसको क्या बोलते हैं हम?
अब आ जाते हैं हम, ये हमारी क्या हो गई post co- ordinate indexing system के प्रकार। कितने प्रकार थे? तो तीन प्रकार थे। हमने आपको इन्फॉर्मेशन दे दी है कि जो तीन प्रकार थे कौन कौन से थे। तो kwic थी, citation index और Uniterm index. Kwic के बारे में हमने आपको इन्फॉर्मेशन दी, जो kwic प्रणाली थी indexing system की, तो इसकी फुल फॉर्म क्या है? कीवर्ड कॉन्टेक्स्ट indexing system. ये किसने दी? तो एच पी लोहान ने दी थी। और कब दी? तो उन्नीस सौ अट्ठावन में, ठीक है। दूसरा आ जाता है हमारा citation index. Citation index क्या है, ये किसने दी थी? तो सेफर्ड के द्वारा दी गई थी, ठीक है। Citation index किसके द्वारा? तो सेफर्ड के द्वारा दी गई थी। और कब दी गई? तो उन्नीस अठारह सौ तिहत्तर में, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या था? जो citation index थी, हमने आपको बताया कि जहाँ पर लेखक का नाम, जहाँ पर टाइटल
It's 17:15. To hear your notifications, notifications.
किसने दिया था? दूसरी आती है हमारी Uniterm indexing system. Uniterm indexing system में क्या होता है? उसमें टर्मोलॉजी अपनाई जाती एकल पदीय, ठीक है। इसको हम क्या बोल सकते हैं? इसको हम एक पदीय भी बोल सकते हैं। इसको किसने दिया था? तो मार्टिमर टू, मार्टिमर ट्यूबे के द्वारा दिया गया था। कब दिया गया था? तो उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है। आज जो हमने आपको इन्फॉर्मेशन दी है, और एक और इन्फॉर्मेशन है कि जो हमारे citation index था, इसका सर्वप्रथम प्रयोग सेफर्ड ने कहाँ पर किया था? तो कानून के क्षेत्र में, ठीक है। कानून के क्षेत्र में, कानून के क्षेत्र में सर्वप्रथम प्रयोग किया था सेफर्ड ने। किया क्या, किसका प्रयोग किया था? Citation index का, ठीक है। तो आज हमने जो भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दी है साइटेशन जो हमारे indexing system है इससे, ठीक है, इससे भी क्वेश्चन, जो भी क्वेश्चंस आएंगे इससे बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि ये जो भी हमने आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दी है सारे क्वेश्चन आए हुए थे, वही हमने सारे इंक्लूड किए और आपको आज हमने वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड कराया, ठीक है। तो अगर आप लोगों को ऐसे ही इन्फॉर्मेशन चाहिए हमसे और वीडियो भी आप लोग चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।